So friends, आज मेरे बास है, यह OnePlus के तरफ से आने वाला OnePlus Bullet Wireless Z earphone जो कि एक Bluetooth wireless earphone है, neckband style में आता है और under 2000 यह आपको 20 hours का battery life देता है, जो काफी impressive है अगर आप इसको purchase करना चाहें, तो आप description में best buy link चेक कर सकते हैं आज के इस वीडियो में हम इसी का कुछ special features discuss करेंगे जैसे कि कैसे आप इस Bluetooth wireless earphone को factory reset कर सकते हैं कैसे आप इससे दो device connect कर सकते हैं, चाहे वो दो smartphone हो या एक smartphone, PC, laptop, कुछ भी, आप दो device Bluetooth के तरू इससे connect कर सकते हैं और यहाँ पे आपको एक quick switch button भी मिल जाता है, इसमें left side के capsule में जिसके मदद से आप उन दोनों device की बीच में switch भी कर सकते हैं इसके अलावा, इस video में हम इसका कुछ और controls के बारे में भी बताएंगे जो कि आपको यहाँ पे control panel मिलता है, इसके तरू आप बहुत सारा controls कैसे use कर सकते हैं इसको इसका जो controls है, वो थोड़ा सा different है, other Bluetooth wireless earphones से So start करते हैं guys, इस video को, hello friends, मेरा ना में पुछ कर और आप देख रहे हैं tech screw, let's start So friends, सबसे पहले इसको factory reset कर लेते हैं, factory reset करने के लिए आपको इसको सबसे पहले on करना होगा और यह OnePlus bullet wireless Z है, यह magnetic type power on a function के साथ आता है, मतलब कि आपको इसको on करने के लिए, इन दोनों ही earbuds को अलग करना होगा On, अलग करते हैं, आप देखेंगे कि यहाँ पे LED indicator जल गया है, इसका मतलब यह अब on हो चुका है On करने के बाद आपको यहाँ पे control panel मिलता है, जिसमें volume up और volume down बटन को एक साथ तीन सेकंड तक प्रेस करके आप इसको factory reset कर सकते हैं अब हम एक साथ इन दोनों ही बटन को तीन सेकंड तक प्रेस करेंगे तो गईज अब देखेंगे कि थोड़ा सा pink जलता है, उसके बाद red color में blink करके यह off हो जाता है और finally अब यह जो हमारा oneplus bullet wireless Z है, यह हमारा factory reset हो चुका है अब इसको वापस से आपको on करने के लिए magnetic lock को आपको फिर से magnetic through इन दोनों को चिपका देना है और उसके अब फिर से अलग करना है, तो आप देखेंगे कि अब यह फिर से on हो चुका है, तो अब यह factory reset हो चुका है next अब देखते हैं कि कैसे आपको इसको अपने device से connect करना है, एक नहीं, दो-दो device से कैसे इसको connect करेंगे और कैसे इस quick switch का use करके दोनों के बीच में आप switch कर सकते हैं तो इसके लिए हम दो device यहां पर रखेंगे हैं, हमारा Mi A3 और Redmi 3S Prime So, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे दोनों ही smart phone का Bluetooth जो है, वो on है तो सबसे पहले इसको आपको एक device से connect करना है और उसके बाद आपको दूसरे device से connect करना है Connect करने के लिए सबसे पहले आपको अपने Bluetooth wireless earphone को, bullet Z को on करना होगा On करने के लिए दोनों ही ear birds को अलग करना है, उसके बाद यहां पर LED indicator आपको blink करता हूँ दिख रहा होगा एक बार यह pairing mode में आ जाता है, धीरे-धीरे blink करने लगता है, तो हम सबसे पहले इसको अपने पहले phone से connect करते हैं Bluetooth on करके उसके setting में चल जाएए, यहां पर आपको OnePlus bullet wireless Z या OP headset लिखा होगा आ जाएगा इससे आपको press करके connect कर लेना है, आपको एक music type का indicator भी आपको earphone में सुनाई देगा तो connecting हो रहा है और यह finally connected हो चुका है, जब एक बार यह connected हो जाता है तो यहां पर slowly slowly blink करने लगता है आपका यह जो earphone है ठीक है guys, तो अब हम देखते हैं कि कैसे आपको इस दूसरे device से कैसे इसको connect करना है, connect करने के लिए आपको क्या करना होगा, कि quick switch button को 3 second तक press करके रखना होगा ठीक है, यहां पर आपको दिख रहा है कि connected है और battery indicator भी दिख रहा है, अब हमको इसको दूसरे device से कर connect करना है, तो इसको आपको 3 second तक button को press करके रखना होगा So guys, अब आप देख पा रहे होंगे कि यहां से disconnect हो चुका है, और यह फिर से pairing mode में चला गया है, ठीक है guys, तो अब यहां पर हम क्या करते हैं, कि हम अपने दूसरे phone में भी connect करते हैं इसको, pair new device, और यहां पर भी आपको oneplus bullet wireless jet दिख जाएगा, just इस पर click करेंगे, pairing होगा, औ और यहां पर pair कर देना है, और यहां पर भी आपका जो device है, वो connected हो गया है, और यहां बैटरी 80% show कर रहा है, अब यहां भी slowly slowly blink करने लगा, मतब device जो है यहां पर connected है, आपको यहां पर देख पा रहा होगा, कि हमारा device जो है यहां पर connected हो चुका है, ठीक है, तो अब अगर इसको previous device पर switch करना है तो इस quick switch के button से आप quick switch के मदद से आप switch भी कर सकते हैं इसके लिए आपको just double press करना होगा अपने quick switch button को और यहां जैसे इसको double press करते हैं आप देख पाएंगे कि वहाँ से disconnect होके इससे अब connected हो गया है आपको देख पा रहा होगा कि अब यह इससे connected हो चुका है ठीके guys तो इसी तरीके से आप easily switch कर सकते हैं अब अगर आपको दिखाएं कि यह वापस से कैसे यह Mi A3 पर switch हो जाएगा जैसे अभी आप देखिए I hope आप यह दोनों यहीं फोन देख पा रहा होगा अब यहां फिर से हम double press करने जा रहा है quick switch को और आप देखें यह कि यहां एक device से disconnect होगे दूसरे device पर यह connected हो जाएगा तो guys आप देख सकते हैं कि यह फिर से Mi A3 से connected हो गया तो इस तरह से आप quick switch को use कर सकते हैं इसमें आपको दो कलर में जलता हुए एक LED notification light भी मिल जाता है यहां पे quick switch button के ऊपर में जो की red और white color में जलता है अगर charging के समय बात करें तो यह charging के समय जो है वो red color में जलता है जैसा कि आपको दिख पा रहा होगा जैसे इसको charging में लगा है तो यह red color में जलने लगा और जब यह full charge हो जाएगा तो यह white color में जलने लगेगा अगर next बात करें इसके control panel का तो इसमें आपको control panel में तीन switch में जाता है एक volume down button, volume up button और एक multipurpose button so friends यहाँ पर जो multipurpose button है वह वहाँ की एक proper multipurpose button है because यहाँ पर इसी के मदद से आपको music को भी control करना पड़ता है volume up और down button का मदद से सिर्फ आप volume को up and down ही कर सकते हैं next track और previous track गाने के लिए भी आपको multipurpose button को ही use करना पड़ता है multipurpose button से आप एक click करके answer कर सकते हैं call को अगर आपको कोई call आ रहा है तो इसको press and hold करके आप call को end कर सकते हैं इसके बाद इसको click करके मतब just एक बार press करके अगर आप music सुन रहे हैं तो वह pause हो जाएगा और अगर music pause है तो वह play हो जाएगा वही अगर बात करें अगर इसको double press करते हैं तो आप next song पे चले जाएगे और अगर आप इसको triple press करते हैं तो आप previous track पे चले जाएगे तो guys अगर यह next track पे जाना और previous track पे जाना volume buttons के मदद से मिलता double press volume button यह double press volume up button को next track और previous track के लिए तो यह काफी ज्यादा convenient होता बट यह भी काम आपको multi-purpose button से ही करना पड़ता है यहाँ पे तो guys अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करके चैनल को subscribe कर लिजेगा इसका unboxing वीडियो आप चाहें तो देख सकते हैं इसका link लिंक जो है screen पे आ रहा होगा साथ कि अगर आप इसको purchase करना चाहते हैं तो आपको best buy link जो है video description में मिल जाएगा आप वहाँ से इसको purchase कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दीजेगा स्क्रीन के ऊपर एक button आ रहा है उसको press करके आप subscribe भी कर सकते हैं विल देखले वीडियो में तब तक technology guys तमारेक limit में कीजेए and thanks for watching